क्या दूत पीने से वायगरा का इफेक्ट आता है इसके बारे में लोग पूछते रहते हैं तो मैं अभी आपको छे चीजे ऐसी बताता हूं कि जो छे चीजे आप दूद में मिला कर दूद पीते हैं तो डेफिनेटली आपको भायगरा जैसा इफेक्ट आजाएगा और लिंक की कठोर का जल्दी गिर जाना फर्टिलिटी इसमें ये काम में आएगा एक लास दूद का लेते हैं और इसमें छे चीजे डालते हैं तो डेफिनेटली आपको भायगरा जैसे एफेक्ट आएगा रोज एक लास दूद सोने के समय ये मिला कर लेना ज़रूरी है नंबर एक आप तीन चम्मच बढ़ रहता ना बढ़ बनियन ट्री तो उसकी जो रूट रहती है पड़ ब्लिते हैं मार्केट में आप ले सकते हैं और बोडूरी में ड्यायक चम्मच आश्वगंध एक चम्मच क्या करना है कि अद्रक डालना है उसके पॉड़र राने अद्रक की पड़र करना है और पन्रह से 20 मिनित तक जूद में हलके हलके जूद में मतलब हलकानगा उ क्वारम गुंगुना दूथ और उसमें वह अद्रक की पॉड़र डालना एक चमच और थोड़ा गुंगुना सा उसको उबालने का है और उसमें फोड़ी शक्कर डालने का है तो यह तीसरा पहला मैंने बताया तीन चमच बनियंट्री रूट पॉडर मतलब वड़ का है और जैसा मैंने पहले कुछ वीडियो में बताया था कि केसर व्युक तो दूद देते हैं फॉस नाइट को पांच वह सफेद मुसली सफेद मुसली की पर पाउडर मिलती है और स्पर्म कौन बढ़ाने में मतलब शुक्रान का गुन अंक बढ़ाने में कट्रोद आने में स्अधार बढ़ाने में बहुत काम में अते हैं खायए पर चहत्वा है छन बती म्हाटाल मैं तो हम कोई भी होटnam में इन जालकर गुनगोनासा उसको उबालते हैं थोड़ा सा लुकुवारम करते हैं शक्का डालते हैं थोड़ी तो यह मिक्स्टर के वाद बहुत भड़ीया टेस्टी लगेंगा और आपको फेटिलिटी के लिए शिगर पतन के लिए और कट्रता के लिए बहुत कामें आएगा यह चीजे मिला कर आपको वाएगरा का इफेक्ट आ सकता है तो मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं तीन चमच बड़ व्रुक्ष के जड़े जो है उसकी पाउडर नंबर दो एक चमच अश्वगंधा नंबर तीन एक चमच अधरक पॉणर थोड़ा चमच मदलब टी स्पून टेबल स्पून चमच जो है चाय का वो चमच लेना है और इच्छे चीजे डालके दूद में डालकर थोड़ी शक्कर और थोड़ा सा उसको गुंगुना करना दूद को और वो पीते है तो बहुत अच्छा फायदा होंगा और यह फॉस्ट नाइट को सुहाग रात को डिफ सब्सक्राइब करो थैंक यू बरी मुच